कल मैंने एक वीडियो शेयर किया था आप लोगों के साथ Binomial Model की जो प्रॉब्लम था जिसमें नवंबर 2023 अटेम्प्ट में स्टूडेंट्स को मार्क्स नहीं मिला है, उस प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करने की कोशिश किया था कि आप लोगों को जो है मार्क्स नहीं दिया गया है, तो जो मुझे जो रीजन समझ आया था, जो एनालिसिस समझ आया था, उस चीज़ों के बेसिस पे मैंने अपना ओपिनियन यहाँ पे शेयर किया था। तो कुछ स्टूडेंट जो है वो मेरे से डिसएग्री करते हैं और जो डिसएग्री करते हैं उन्होंने अपना कमेंट भी डाला हुआ है। दो लोगों की कमेंट पे मैं आऊँगा इस वीडियो में और मैं आपको ये भी बताने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में कि आगे हम क्या करें। एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो भी कुछ मैं बता रहा हूँ उसको न्यूट्रल माइंड से देखने की कोशिश करना। किसी के फेवर में हूँ, किसी के अगेंस्ट हूँ, मैं क्या बोल रहा हूँ उनको समझना। आप अपने फ़ायदे के लिए इस वीडियो को यूज करो, क्योंकि आप अगर मान लीजिए आप क्या इंटरप्रेट करते हो, अगर आप कुछ गलत इंटरप्रिटेशन कर रहे हो तो आप उस चीज़ों को इम्प्रूव करिए। जो पार्ट पे इंस्टीट्यूट अगर गलत है वो इंस्टीट्यूट अपना गलतियाँ जो है वो इंस्टीट्यूट सुधारे, हमारे पार्ट पे जितना जो क्या कहते हैं फॉल्ट है वो हम अपना सुधारें। अब मैं आपको बता दूं, पहले मैं अमन के कमेंट पे आता हूं, अब ध्यान से सुनिए। अब यहाँ पे कहना है कि with due respect everyone who is reading this can verify what I write. Binomial Model has three approaches. इनका कहना है कि Binomial Model में कितना अप्रोच है, थ्री अप्रोच है, risk neutral method, delta hedging method और रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच। मैं अमन जी से एक क्वेश्चन सवाल पूछना चाहता हूं अमन जालान से कि आप मुझे बताइएगा ये तीन method आपको किसने बोला है? क्या आईसीएआई ने आज तक कभी थ्री method आपको लिख के दिया है? सबसे पहला क्वेश्चन आप अपने आप से क्वेश्चन पूछो और फिर मुझे आंसर देना, ये तीन method आया कहाँ से? आइए अब मैं अपनी बात बताता हूँ। मैं भी कहीं दिल्ली से ही पढ़ा हूँ SFM, और जब मैं पढ़ रहा था उस टाइम मैं 600 के भीड़ में हमारे क्या कहते हैं आईटीओ के एक ऑडिटोरियम में 600 कैपेसिटी के ऑडिटोरियम में क्लासेस लिया था। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर 600 की भीड़ में पढ़ रहा था और आप अगर आज आप जहाँ से भी आर्टिकलशिप कर रहे होगे, आप अपने बॉस को एक बार पूछना कि SFM कहाँ से पढ़ाओ, तो 90% चांस है कि उन्हीं टीचर का नाम आएगा जहाँ से मैं पढ़ा हूँ। हमारे टीचर ने भी दो ही method पढ़ाया था, <clears throat> delta hedging और एक रिस्क न्यूट्रल। यानी कि हमने कितना पढ़ा था मैं आपको बता दूं, मैं जिस टाइम पढ़ा था तो मैंने दो method पढ़ा था, रिस्क न्यूट्रल, डेल्टा हेजिंग। आज मैं पढ़ाता हूं दो method पढ़ाता हूं। अब आते हैं आईसीएआई के बाद। आईसीएआई क्या कहता है याद रखना, आईसीएआई के स्टडी मैट में है ही नहीं second method, delta hedging method नहीं है। तो ये रहा आईसीएआई की पार्ट की बात। तो मैं आपको बता दूं ये करेक्शन बहुत जल्दी आ जाएगा। हो सकता है आपका ये जो डाउट है ना इस बार की बाइनोमियल में, ये पूरे रीफ्रेम होके आपके स्टडी मैट भी बन के आएंगे अगला रिप्रिंट, क्योंकि इस पे डिस्कशन हमारा हो चुका है। क्योंकि जहां पे आईसीएआई मिस्टेक था उस पॉइंट को मैंने लेके आया, याद रखना।
आईसीआई ने स्टडी मैट में कहीं पे भी इन दोनों method को डील, तीन तो दूर की बात है, तीन तो छोड़ ही दो आप, मुझे नहीं पता कहाँ से पढ़ते हो, मेरे पास रेफरेंस बुक भी है, तीन method तो कहीं पे डील करके ही नहीं दिया, ना मैं पढ़ के आया था, ना आज तक स्टडी मैट ने कहीं पे लिख के दिया, ना आज तक सजेस्टेड के अंदर आईसीआई के पास। तो तीन method की अगर बात करते हो तो पहले आपको अपने आप को इंप्रूव करने की जरूरत है, ना कि किसी और को, ठीक है। सबसे पहली बात। वापस आइए, अब मैं स्टडी, एक हो गया स्टडी मैट, तो स्टडी मैट में तो इस पॉइंट पे बहुत कंफ्यूजन, ये तो मैं आपके साथ अग्री करता हूँ। तो हमारे सिलेबस से स्टडी मैट डिसाइड नहीं करता है जी, आप लोग ये भी समझो। सारे स्टूडेंट मैं ध्यान से बोल रहा हूँ, एकदम न्यूट्रल होकर आप इस वीडियो को देखो और आप अपने आप को इंप्रूव करो ताकि आगे मिस्टेक ना करो आप लोग। समझ में आ गई बात। अब हमारे पास कुछ सजेस्टेड भी है, है ना, कुछ सजेस्टेड भी है। अब सजेस्टेड के मुताबिक चले तो सजेस्टेड के मुताबिक आज तक दो method हुआ करता था। स्टडी मैट के मुताबिक Binomial Model के डेल्टा हेजिंग पे कहीं कोई डिस्कशन नहीं है। एक बार डेल्टा रेशियो निकालने को बोला है, हेजिंग रेशियो, उसके अलावा कहीं कोई डिस्कशन नहीं है। अब आ जाते हैं सजेस्टेड पे। आप मुझे बताइए, सजेस्टेड पे अगर आप जाते हो एक मिनट के लिए, मैं चलता हूं सजेस्टेड पे। आपको बता दूं नवंबर 2017 में एक क्वेश्चन आया था आपका Binomial Model पे, जिसमें गोल्ड वाले क्वेश्चन है। आज की प्राइस इसमें स्ट्राइक प्राइस 26,000 दे रखा है और कहते हैं प्राइस आपका 27,300 पे भी जा सकते हैं, 24,700 पे भी जा सकता है। इस क्वेश्चन में बोला है कि ऑप्शन की प्रीमियम जस्टिफाइड है या नहीं है। क्वेश्चन के अंदर method स्पेसिफाइड नहीं है, ध्यान से रखना, method स्पेसिफाइड नहीं है, बाइनोमियल की सिचुएशन है, मानता हूं अप और डाउन की प्राइस दे रखा है, बाइनोमियल की सिचुएशन है। अब आप मुझे बताइए किस method से क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए। मैं एक मिनट के लिए आपको सजेस्टेड पे लेके जाता हूं। यह है 2017 की सिलेबस, ये देख लीजिए, ये है आपका 2017 की सजेस्टेड है, फॉन्ट साइज से आप समझ ही जा गए होंगे। आप मुझे बताइए सजेस्टेड के अंदर इंस्टीट्यूट ने लिखा है Binomial Model से एक अल्टरनेटिव से क्वेश्चन सॉल्व किया है, देखना क्या ये आपका डेल्टा हेजिंग method है क्या? ध्यान से सुनिएगा आप, क्या यही क्वेश्चन है? हाँ जी, तो Binomial Model में आपको डेल्टा हेजिंग दे दिया है और आपको दूसरा केस में रिस्क न्यूट्रल method को हेज किया, जो कि प्रोबेबिलिटी निकाल के कॉल ऑप्शन की प्रीमियम निकाला है। आप मुझे बताइए सजेस्टेड के मुताबिक तो इंस्टीट्यूट ने आपको दो ही method को डील किया, तीसरा method आया कहां से? मुझे नहीं पता, मुझे आता भी नहीं है, ना मैंने जानने की कोशिश की है। ओके, वापस आते। अब आप बात करोगे कि सर ये क्वेश्चन में है ना, तो इस क्वेश्चन में और भी तो क्वेश्चन है, तो मैं चलता हूं एक मिनट के लिए, आपको मैं चलता हूं आगे, मैं अपने बुक पे चला गया, ठीक है। अब यहाँ बाकी में तो रिस्क न्यूट्रल लिखा है, किसी में साइलेंट है, किसी में कुछ है, कुछ है। आप मुझे बताइए ये क्वेश्चन भी स्टडी मैट है, आरटीपी, एमटीपी, एमटीपी नवंबर 19 में आया हुआ है, नवंबर 15 में भी आया हुआ है, ध्यान से रखना। वैसे ये क्वेश्चन CA इंस्टीट्यूट ने जो कॉपी किया है ना, वो सीएमए इंस्टीट्यूट से कॉपी किया है, क्योंकि सीएमए इंस्टीट्यूट ने 2007 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, जबकि आप देखो इनके पास फर्स्ट बार हिस्ट्री में आया 2015 में।
2015 से अब तक इतने बार ये क्वेश्चन डाला गया है आपके पास, जिसके अंदर थोड़ा ध्यान से देखना, हेजिंग, हेज रेशियो के यानी कि आपको शेयर का नंबर ऑफ शेयर कैलकुलेट करवाता है आपको यहाँ पे, यानी कि ये जो डील कर रहा है ना आपको डेल्टा हेजिंग को डील कर रहा है। आज तक इंस्टीट्यूट के पास तीसरा method तो था ही नहीं, तो आपके पास ये तीसरा method आया कहाँ से जी? अब इसके लिए आप अगर कुछ, अगर आप किसी और को ब्लेम लगाओगे तो ये गलत है। मैं आगे रिपीट कर रहा हूं, जहां पे इंस्टीट्यूट गलत है उसको इंस्टीट्यूट को रहने दो। समझ में आ गई बात? इंस्टीट्यूट को मतलब इंस्टीट्यूट को करेक्शन कराने के लिए हम लोग ये पहल करते हैं ना, उसके लिए तो मैंने पहले भी बोला है, अभी भी मैं इस वीडियो के मार्फत आपको लोगों को बोलता हूँ। मैंने अभी फिर से थ्री डेज पहले मेरे को बोर्ड ऑफ स्टडीज़ के जो डेप्यूटी डायरेक्टर हमारे आशीष गुप्ता जी, उनसे कॉल आया कि आप विजिट नहीं किया, आपने बोला था कि स्टडी मैट की सारी लिस्ट आउट करके आप आओगे। मैं अभी विजिट नहीं किया हूँ। इसका रीजन भी ये है कि मैं जो कुछ कुछ पॉइंट उनको, व्यू पॉइंट उनको देता हूँ, वो उनसे मेरे से अग्री नहीं करता है। अब नहीं अग्री करेगा तो करेक्शन नहीं होगा। तो मैंने ये सोचा कि कुछ टीचरों के साथ ओपिनियन लेके हम अगर जाएं, अब जो दिल्ली में हो तो हम साथ भी जा सकते हैं, और अगर दिल्ली के बाहर है तो हम उन लोगों के ओपिनियन को कलेक्ट करके और फिर हम अगर पहुंचे तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा, ये मैंने सोचा। तो मैं इन चीज़ों के लिए कलेक्शन कर रहा हूँ। मैंने तीन टीचरों से कॉन्टैक्ट भी कर लिया जिनका पर्सनली मेरे पास नंबर थे, ठीक है, जिसमें से एक सर ने तो बोला कि मैंने पढ़ाई नहीं छोड़ दिया, तो ठीक है। तो जैसे मयंक सर का भी नंबर था, मयंक कोठारी सर का, तो उन्होंने बोला कि नहीं मैं अब इसमें बिल्कुल काम नहीं कर रहा, तो उनका तो नाम ऐसे ही है। बाकी मैंने पवन सर से और फिर ये प्रतीक जगाती सर से, दोनों से मैंने पर्सनली कॉन्टैक्ट कर लिया। उन लोगों का मैंने व्यू पॉइंट कलेक्शन, मैंने बोला है कि आप अपना मुझे ओपिनियन मुझे दीजिए ताकि मैं विजिट कर रहा हूँ तो उस चीज़ों को मैं प्रेजेंट करूँ। आप लोगों से बोलता, बाकी दूसरे सर का मेरे पास नंबर नहीं है। आप लोगों के पास अगर किसी सर का नंबर है तो आप मुझे मोबाइल नंबर आप मुझे शेयर कर दीजिए, मैं पर्सनली बात कर लूँगा। और अगर आपको टीचर ने अलग अलग जगहों पे बता रखा है कि इस स्टडी मैट में कहाँ कहाँ पे मिस्टेक है तो भी मुझे बताइएगा। वैसे मैं बता दूं, जब मैं सितंबर 2023 में जब मैं first time board of studies में विजिट किया था, जो मैंने पीछे भी बताया था आपको कि मेरे को सेंट्रल काउंसिल मेंबर ने वहाँ तक कांटेक्ट करा के मुझे जब मिलने के लिए भेजा था, तो उसमें जो भी आ, कुछ क्वेश्चंस पे हमारा डिस्कशन हुआ था, उसमें कुछ क्वेश्चंस का करेक्शन हो चुका है। जैसे मैं आपको बता दूं, फॉरेक्स में एक मार्जिन एडजस्टमेंट, फाइव पैसे वाले मार्जिन एडजस्टमेंट में जो मिस्टेक था ना, वो भी करेक्शन हो चुका है। एक कहीं पे आपका जो एक एक्सपोजर वाले क्वेश्चन है, चलो मैं उस पर अलग से वीडियो बना दूंगा, इस वीडियो पे हम सिर्फ Binomial Model पे स्ट्रिक्ट हो जाए तो ज़्यादा बेटर है। ये कॉपी जो है ना बुक का, ये आपका अपडेटेड है, ये अपडेटेड अप टू नवंबर 2023 का है। हम कह सकते हैं फोर मंथ पुराना अपडेटेड है। ये मेरे पास इंस्टीट्यूट नहीं भेजा है, बोर्ड ऑफ स्टडीज ने भेजा था कि देखिए आपसे जो डिस्कशन हुई थी उसमें से कुछ पॉइंट पे करेक्शन हो गया है। अब इसके करेक्शन होने के बाद जो पॉइंट है वो आप मुझे लेके आइए, बताइए। तो आप लोग मुझे मोबाइल नंबर शेयर करोगे, मैं आपको मेल आईडी देता हूँ। मेल आईडी है, मैंने बनाया है अभी A F M correction A F M correction at Gmail dot com. आप लोग दो चीज़ मुझे मेल कर सकते हो। एक तो जो आपको टीचर ने मिस्टेक बता रखा है वो आप मुझे बताइए, ताकि होगा क्या, अगर दो तीन टीचर की एक साथ ओपिनियन को मैं अगर रिप्रेजेंट करूंगा आईसीएआई में तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा, जो मेरा मानना है। तो वो मिस्टेक वाले पोर्शन को हम करेक्शन कराते हैं। एक और भी चीज़ बता दूं, ये जो Binomial Model स्टडी मैट के उसमें तो रिफ्रेम होगा, इसको तो आप ध्यान से रखिएगा, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ना आगे, क्योंकि Binomial Model में इसमें दिक्कत था स्टडी मैट के अंदर, उस दिक्कत को तो पूरा का पूरा रिफ्रेम होगा, इतना रिफ्रेम होगा कि शायद मुझे लगता है और ज्यादा मुसीबत आने वाला है, ये भी मैं बता दूं आपको। लेकिन इस चीज़ों को मैं एग्जाम से पहले क्लैरिफिकेशन करा दूंगा आपको, ठीक है, कि ये जो आपका, जो हमारा मई या जून, जून में जो एग्जाम होने वाला है, क्योंकि पोस्टपोन तो होना ही है, तो जून 2024 में जो एग्जाम होना है उससे पहले मैं बाइनोमियल पे एक बार और मैं आपको वीडियो बनाऊंगा, जो मेरा बोर्ड ऑफ स्टडीज़ के साथ जो डिस्कशन होंगे उसके लिए, क्योंकि प्रॉब्लम है, क्योंकि स्टडी मैट में कह रही है कि मैं Binomial Model की जहां जहां लिखा हुआ उसको मैं डेल्टा हेजिंग यूज करूंगा तो दिक्कत आ जाएगा। दिक्कत क्यों होगा कि टू पीरियड Binomial Model के अंदर। वापस आइए अभी, ठीक है, ये मेल आईडी रख लीजिए और इसको पॉजिटिवली मुझे मेल कर देना, ताकि जो आपके लिए ना सही आने वाले जो स्टूडेंट है उनके लिए कुछ स्टडी मैट में करेक्शन हो जाए। इस चीज़ों के लिए मैं अपना पूरा का फुल एफर्ट डाल रहा हूँ। तो मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, जहां पे, और एक और भी चीज़ बता दूं, अगर किसी को लगता है कि मैं इंस्टीट्यूट की मिस्टेक को मैं छुपाता हूं तो गलत सोच सोच रहे हो आप, शायद मुझे पहचानता नहीं, पहचानते नहीं हो, मेरे पहले वाले चैनल पे चले जाओ, ठीक है, CA Nagendra Sah, जिसमें बहुत सारे लोगों के पास हो गया, क्योंकि मैं पहले वीडियोस पे डालता था जिसमें three point three five lakh के सब्सक्राइबर मिलेंगे। उसमें मैंने तीन वीडियो डाला हुआ था पिछले से पिछले अटेम्प्ट में, जिसमें साठ क्वेश्चन का लिस्ट दिया हुआ है कि इंस्टीट्यूट कहाँ कहाँ मिस्टेक है। तो मुझे बताइए, इंस्टीट्यूट का मिस्टेक तो मैं हमेशा हाईलाइट करता हूँ, तो वो चीज़ नहीं है ना। लेकिन मेरा ये मानना है कि जहाँ हम मिस्टेक करें वहाँ हम तो अपने आप को इंप्रूवमेंट कर ले। आइए, तो सबसे पहली बात, आपकी दिक्कत क्या हुआ अमन जी, आपके दिमाग में ना ये तीन method चल रहा था, इसीलिए आपके साथ दिक्कत हो गया, ठीक है। अगर तीन method नहीं होता तो दिक्कत नहीं होता। जैसे मेरे सारे बहुत स्टूडेंट, क्योंकि मैंने दो method तीन method पढ़ा नहीं था तो उनको दिक्कत हुआ ही नहीं, क्योंकि उनको मैंने बताया डेल्टा हेजिंग method और रिस्क न्यूट्रल method. अब क्वेश्चन में पूछता है कि कैलकुलेट करिए ऑप्शन का value using risk neutral method, और आपको बोला कि Binomial Model. सबसे पहले तो इंस्टीट्यूट को Binomial Model लिख के देना नहीं चाहिए था, क्योंकि Binomial Model अपने आप में एक सिचुएशन है जिसके अंदर अलग-अलग method होता है। डेल्टा हेजिंग लिख के देना चाहिए था, नहीं दिया, वो इंस्टीट्यूट के पार्ट का फॉल्ट है। लेकिन मैं बताता हूं एज ए स्टूडेंट, क्या हम लोग इस सिचुएशन को डील कर सकते थे? हाँ कर सकते थे, क्योंकि रिस्क न्यूट्रल में प्रोबेबिलिटी निकाला जाता है, तो इसमें तो प्रोबेबिलिटी नहीं निकालेंगे, इस बात की तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। तो फिर मिस्टेक होगा क्यों? कंफ्यूजन इसलिए हुआ क्योंकि आप तीन method पढ़ते हो। तो आइए पढ़ते हैं एक बार। When the question just tell you solve via risk neutral method and binomial method, how does the students know which one second is? Second method कौन सी बनता है? आपको इसलिए कंफ्यूजन हुआ क्योंकि आपने थोड़ा ज्यादा पढ़ लिया और इंस्टीट्यूट के जैसे ना पढ़ने की वजह से दिक्कत आई, अगर इंस्टीट्यूट के जैसे पढ़े होते तो शायद आपको दिक्कत नहीं आता। चलो एक चीज तो इसका डील हो गया। अब एक इनका कहना है कि सर डेल्टा हेजिंग, हाँ जी, अब आपके कमेंट पे आता हूँ जी कि सर ओनली डेल्टा हेजिंग से करो बाइनोमियल फॉर बाइनोमियल। क्या कह रहे, देखिए क्वेश्चन में कहीं भी नहीं बोला है कि ओनली डेल्टा हेजिंग से करो बाइनोमियल को, तो ये भी तो नहीं बोला है कि कोई और, भाई एक ही चीज बताओ, इंस्टीट्यूट ने दो ही method बोला है तो एक रिस्क न्यूट्रल बोल दिया तो बैलेंस वही बचता है ना जी। क्या बोलूं मैं आप लोगों को, उनके क्वेश्चन सही से बनाना चाहिए। हाँ इसमें मैं अग्री करता हूं कि क्वेश्चन सही से बनाना चाहिए था, ठीक है। इस चीजों के लिए ये पॉइंट जो अभी आप बोल रहे हो ना, ये पॉइंट मैंने रखा था जब मैं विजिट हुआ था, जब आईसीआई, तब भी मैंने यही बोला था। तो उसी टाइम इसी ने बोला कि हाँ ये मैं Binomial Model के पूरे कॉन्सेप्ट को मैं रिवाइज कर देता हूँ, स्टडी मैट में वो रिवीजन हो जाएगा। लेकिन Binomial Model के अंदर अभी भी वो डेल्टा हेजिंग को ही लेगा जो ओपिनियन उन्होंने अपना मेरे पास रखा था, ठीक है। अब बाकी ग्रेस पीरियड थ्री की जगह फिफ्टीन, हाँ जी, इस चीज़ों के लिए भी ये चीज़ भी मैं आपके अग्री करता हूँ कि जो हमारा लेट कैंसिलेशन है उसमें थ्री डेज का टाइम दिया जाता है फेडाई रूल के मुताबिक जो अमेंडेड रूल है, लेकिन इंस्टीट्यूट ने जो क्वेश्चन बोला पूछा वो फिफ्टीन डेज के हिसाब से, क्योंकि टेन डेज बाद आता था, तो उस चीज़ में उसने अग्री किया कि हाँ, कि जो एग्जामिनर ने जो क्वेश्चन सेट किया उसने उस प्रोविजन को नहीं जाना, लेकिन उनका कहना है कि हमने मार्क्स दिया है, बच्चे ने जैसे भी सॉल्व किया है सबको मैंने मार्क्स दिया, ये इंस्टीट्यूट का ओपिनियन था। अब मैं मुद्दे के बाद फिर से अब दोबारा आज कंक्लूड कर दूं कि आने वाले टाइम पे हम लोग क्या करें। हाँ, अब यहाँ पे मुसीबत, अब इसके बाद आपकी मुसीबत जो बढ़, बढ़ गई है ना, इसके अंदर मुसीबत बढ़ गई टू पीरियड Binomial Model में। अब यहाँ पे आपकी डाउट क्या आएगी कि यूजिंग Binomial Model हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो क्या मैं समझू इस Binomial Model को? हाँ जी, यहाँ आपकी कंफ्यूजन इस अटेम्प्ट के बाद अब आपकी जायज है, ठीक है। क्या जायज है कि Binomial Model में अब मैं क्या यूज करूं, डेल्टा हेजिंग या रिस्क न्यूट्रल? समझ में आ गई बात? तो देखो मैं हमेशा एक ही चीज बोलते आया हूं, पहले भी बोल रहा था, अभी भी मैं बोलता हूं, ठीक है, आ, पहले भी बोलता था, अभी भी बोलता हूं कि जो हमारे नोट्स में पहले से मैंने लिख के दिया है कि use risk neutral method to calculate call put value under two period binomial model. Binomial जो कंडीशन था, अगर दो पीरियड वाले आते तो मैं पहले से ही नोट में अंदर लिखवाता हूं कि देखो वन पीरियड के लिए मैं कभी कुछ नहीं बोलता, लेकिन टू पीरियड में स्पेसिफिकली बोलता हूं कि आप रिस्क न्यूट्रल ही यूज करो Binomial Model के अंदर। तो क्या टू पीरियड Binomial Model में अगर ये Binomial Model करके आया हुआ है, ठीक है, तो मैं कौन सी method यूज करूं, डेल्टा हेजिंग? नहीं, डेल्टा हेजिंग से क्वेश्चन सॉल्व करने के काबिल बच्चों के लिए बहुत लेंदा लेंदी हो जाएगा आपका, ठीक है। अब कुछ बच्चे ने कमेंट किया था इसके डेल्टा हेजिंग पे भी आप एक वीडियो बना दीजिए, एक दे दीजिए, ठीक है। मेरे पास ऑलरेडी क्लास की वीडियो होगा, अगर आप लोगों को लगता है जानने की कोशिश इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है आप लोगों का, तो मैं वीडियो शेयर कर सकता हूँ। देखो दिक्कत क्या होता है, आप लोग की रिस्पॉन्स नहीं रहता है, आप लोग को इंटरेस्ट नहीं रहता है, इसलिए मुझे भी इंटरेस्ट नहीं होता है वीडियो डालने की। भाई वीडियो मैं अपने फायदे के लिए तुरंत डाल रहा हूँ, आपके फायदे के लिए डाल रहा हूँ। अगर आपको बेनिफिट नहीं हो रहा है तो मुझे क्यों अपना फालतू सरदर्दी लेना है, ठीक है, खत्म हो गई बात। मुझे जिसको इंटरेस्ट है उसको शेयर कर दो, जिसको इंटरेस्ट है उसको पर्सनली भी भेज देते हैं, हमारे पास कुछ बहुत सारे वीडियो है। जिसको इंटरेस्ट नहीं है वो अपना हिसाब से करते, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो जानना भी नहीं चाहते। वो ये मान के चलते कि हम जो जानते हैं वो सही है। वो चाहते हैं कि तीन method हम जानते हैं वो सही है। आज तक इंस्टीट्यूट ने कभी तीन method लिख के दिया ही नहीं है, तो आपने तीन method पढ़ा क्यों फिर? सबसे पहली बात। और हो सकता है किसी स्टडी मैटर, क्योंकि मेरे पास तो जितना बुक अवेलेबल है ना वहाँ अवेलेबल है ना जहाँ से जहाँ से मैं पढ़ के आया था वहाँ पर अवेलेबल था, ठीक है। वापस आइए, तो अभी मैं बोलता हूँ कि अगर टू पीरियड Binomial Model आता है और Binomial Model लिख के देता है, ठीक है, तो फिलहाल अब तक मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये स्टडी मैट में करेक्शन होंगे। उनका मानना है कि ये क्वेश्चन भी मॉडिफाई करेंगे, याद रखना है सारे क्वेश्चन में मॉडिफाई करेगा जहां जहां बाइनोमियल वर्ड लिखा हुआ है, तो इसको पूरा का पूरा रीस्ट्रक्चर होने वाला है आपके स्टडी मैट इस बाइनोमियल पे। लेकिन जब तक नहीं हुआ है, जब तक आपके पास कोई अपडेट नहीं आ जाता है, तब तक इस Binomial Model अगर टू पीरियड के अंदर आप रिस्क न्यूट्रल ही समझो और प्रोबेबिलिटी के साथ क्वेश्चन सॉल्व करना, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व करने के काबिल आप बचोगे नहीं, ठीक है। और बाकी जगहों पे जहां साइलेंट है दोनों में से कोई भी method यूज करो। तीसरा method तो कभी सोचना भी मत आप आईसीएआई के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ना आईसीएआई ने कभी रो बोला है और ना आपको आईसीएआई कभी डालने वाला है आने वाले टाइम पे, ये भी चीज है, ठीक है। तो होप आपको और भी कुछ डाउट है पूछिए, मैं मेरे तरफ से जितना पॉसिबिलिटी है हेल्प करने की मैं हेल्प करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि जैसे देखो इसमें Binomial Model लिखा गया है, इसमें भी हम लोग क्या यूज करेंगे, रिस्क न्यूट्रल। तो मैं क्या कहता हूँ, तो फिर कुछ बच्चों को दिमाग में आएगा अच्छा सर तो फिर हमें कैसे पता चलेगा। अरे एक चीज बताओ ना, ये नवंबर 23 की क्वेश्चन है, जब क्वेश्चन में लिखा है यूजिंग Binomial Method और रिस्क न्यूट्रल method, जब दोनों लिख दिया है, जब रिस्क न्यूट्रल को अलग कर दिया तो बचता क्या है आपके पास, एक ही बचता है ना, ठीक है। इससे कुछ इंप्रूवमेंट हो सकते हैं तो कर लीजिए, अगर लगता है कि फिर भी नहीं आपके माइंड में तो आपके हिसाब से चल रहा है तो आप अपने तरीके से आप अपना पढ़ सकते हो, उसके लिए मैं कुछ नहीं कह सकता। देखिए टीचरों का काम होता है बच्चों का हेल्प करना, ठीक है। आपके लिए जो मुझे लगा कि बेनिफिशियल चीज़ है वो मैं आपके तक शेयर करना पसंद करूंगा, बाकी जो नहीं है उसके लिए आप अपना डिसीजन खुद ले सकते हो। Take care, bye bye.